बुद्धत्व को प्राप्त करने के लिए हमें अभ्यास की आवश्यकता होती है। आजकल के भिक्षुक या जो लामा लोग हैं वो ऐसा मानते हैं कि उनका जो ज्ञान है वो भगवान बुद्ध के समान है। मुझे भी जो दीक्षा देने वाले गुरु थे उनसे मैंने बहुत सारी चीजें सीखी। वो हमारे लिए काफी दयालु रहे हैं। एक बार जब मैं वो प्रवचन दे रहे थे तो मुझे उन्होंने डांटा। उन्होंने कहा कि जो सिद्धि है वो देव पिता के समान होनी चाहिए और जो आचरण है वो मनुष्य के अनुसार होना चाहिए।
ལྷ དང མཉམ ནས སྤྱོད པ མི དང བསྟུན དགོས རེད ཟེར ག ན།
वो
ངས མི དང སྤྱོད པ བསྟུན བྱས།
तो इस प्रकार की जो उनकी बातें उन्होंने कही हैं ये वाकई में सत्य है। जैसे कि मेरा नाम दलाई लामा है, मैंने कई सिद्धियां प्राप्त की, फिर भी जो व्यवहार है वो मनुष्य की भांति ही है।
རྒྱལ བ རིན པོ ཆེའི མིང ཡོད མི བྱས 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 པ དང ཁྱོན ནས མེད།
जैसे कि एक अवतारी लामा या व्यवसायिक गुरु लोग हैं, कुछ ऐसे भी लामा हैं जो शर्मसार करने वाले, और बहुत सारे ऐसे भिक्षुक लोग भी हैं जिन्हें धन चाहिए, सांसारिक सुख चाहिए, तो ये शर्म की बात है।
བླ མ ཨ ནི སྤྲུལ སྐུ།
एक बार जब इसी प्रकार का आयोजन हो रहा था तो मैं उनके सामने इसी प्रकार से कहूंगा कि ये जो शासन है वो सर्वहित के लिए है, उसके लिए हम थोड़ा ध्यान नहीं देते हैं। हालांकि भगवान बुद्ध के धर्म को अगर देखा जाए तो ढाई हजार वर्ष से ज्यादा हो चुके हैं, तो ऐसा करने से उस पर कोई नुकसान होगा ऐसी बात नहीं है।
དགེ མི མ གཏོགས པའི དེ ནས སྐྱེ དམན མ གཏོགས ཚོགས པ མེད གི རེད། དེ དུས ང དེ ཞུས བསམ གྱི ཡོད།
लेकिन हजार वर्ष से ज्यादा हो चुके हैं।
དེ ཚོས ཏོག ཙམ བསྟན པ སྤྱི ལ ཡ།
लेकिन फिर भी अगर लामा लोग ऐसा करते हैं तो कोई फायदा नहीं है। अगर हम ऐसा करते हैं तो हम नर्क में पैदा होंगे। तो ऐसे लोगों के प्रति सावधानी बरतने की आवश्यकता है। इसलिए भावनामयी या चिंतनमयी जो प्रज्ञा है उसे पहले सुनना चाहिए, उसके बाद ही उसका चिंतन करना चाहिए। सोचने के बाद जब आपका सोच विचार थोड़ा मजबूत हो जाए तो उसके साथ एक, दो या चार महीना इस प्रकार से अभ्यास करना चाहिए।
बचपन में धर्म के प्रति मेरी ज्यादा रुचि नहीं थी। मुझे बचपन में खेलना बहुत पसंद था
ཡང་ནས་ཡང་དུ་བསམ། ཡང་ནས་ཡང་དུ།
और जब पढ़ाई का समय आता था तो मुझे आलस आ जाता था और फिर छुट्टियों के समय बहुत अच्छा लगता था। दस साल से प्रज्ञा पारमिता इत्यादि को पढ़ना शुरू किया। फिर पंद्रह वर्ष की आयु से बौद्ध धर्म में थोड़ी रुचि पैदा होने लगी। फिर मैं अभ्यास करने लगा, लेकिन फिर बहुत से बुरे समय का मैंने सामना किया। भारत में शरण लेने के बाद 1960 के बाद से और उस समय बार बार मैंने ग्रंथों का अध्ययन किया, जैसे कि चित्त, बौद्धचर्य अवतार और उन्नीस सौ सड़सठ में बौद्धचर्य अवतार को मैंने जाना,
རིམ གྲོ ཡོད དེ། ས རུ ཡིན ཟུར ཡིན ཟུར ཕེབས བྱས ཨེ ནི དཔེ ཆ ལྟ ཡ དུས ཚོད དེ། བཟང པོ ཞིག
उसके बारे में सोच विचार किया और पंद्रह वर्ष की आयु से शून्यता के सिद्धांतों में काफी रुचि थी। लेकिन भारत में आने के बाद
དེ བྱས བྱས ལྷག པར ལོ གསར སོར དེ ཁུག།
रोज इसके बारे में सोच विचार करने के बाद धीरे धीरे अभ्यास किया और लगभग पचास वर्षों के बाद उसमें धीरे धीरे परिवर्तन हुआ।
བཅུ གྲངས ནས གྲྭ སྐོར ད གྲྭ སྐོར བ རེད གྲྭ ས ལ ཅིག ད ཕར ཕྱིན སྒོ ནས མར བྱས།
तो अगर हम ये सोचें कि ये एक या दो वर्ष में संभव है तो ऐसा नहीं है। अगर हम तीस, बीस, चालीस या पचास वर्षों का अभ्यास करते हैं तो संभव हो भी सकता है।
ད ཡིན ནའི ཁོ དུས ཚོད རྙོག དྲ ཚ བོ ཞེ པོ ཅིག ངང ལ འདུག སེ ཕྱིན པ རེད།
जैसे शून्यता के सिद्धांत की बात करें तो उसमें जो रुचि है वो काफी गंभीर है। जैसे नागार्जुन और उनके शिष्यों के द्वारा जब सोचते हैं तो लगता है कि हाँ,
འདུག ཨེ ནི དཔེ ཆ ལྟ ཡ དེ དེ།
उनके द्वारा वास्तव में उनके धर्म है और जब उनका प्रवचन किया जाता है तो उसमें श्रद्धा के अनुसार अभ्यास करने की आवश्यकता होती है। जैसे कि केवल इष्ट देव हैं, उनके जो विचार हैं, उनके कहने पर बात नहीं कह रहा। खासकर जो शून्यता इत्यादि की बातें हैं, तो जब बौद्धचर्य का या बौद्ध चित्त का अभ्यास करते हैं तो उस समय ऐसा उत्पन्न नहीं होता। बौद्ध चित्त का अभ्यास करते समय
ཧ ལམ འདྲ ལོ ལྔ བཅུ
स्वार्थ की भावना को कम किया जाता है और जब कम करते हैं तो अपने अंदर बहुत दर्द पैदा होना,
ད ལོ བཅོ ལྔ།
भय पैदा होना या फिर तृष्णा इत्यादि पैदा होती है। तो क्लेश को अगर आप नष्ट करना चाहते हैं तो केवल शून्यता के सिद्धांत से ही संभव हो सकता है। और ये चीजें एक दिन में संभव हों ऐसा संभव नहीं है।
སངས རྒྱས པའི ཆོས ཀླུ སྒྲུབ ཡབ སྲས ཀྱི།
तो इसीलिए एक दिन में 24 घंटे तक इसके बारे में सोच विचार करना चाहिए, जांच पड़ताल करनी चाहिए। जब सपने में भी इसका विचार आने लगे, अगर आप 24 घंटे इसका अभ्यास करते हैं तो हमारे लोगों का जो चित्त है, जो कि क्लेश से भरा पड़ा है, वो धीरे धीरे साफ हो जाएगा। और इस बात को मैं 100% कह सकता हूं कि इस तरह से आप उसका आसानी से अभ्यास कर सकेंगे। तो गोतानुपुच्छु एक बात कहते थे, चेतानुपुच्छु ने कहा था कि मैं एक दिन हमारे अंदर बहुत सी सिद्धि प्राप्त हो जाए और 2 या 3 साल में बुद्धत्व प्राप्त हो जाए, तो ये संभव नहीं है, ये एक असंभव कार्य है। तो हम लोगों का जो जीवन है वो वास्तविक एक अर्थपूर्ण होना चाहिए। हमें अपने जीवन को सार्थक बनाना चाहिए। जो विवेचना के अंदर होता है उसे प्राप्त करने से किस प्रकार से अंतर होता है और कैसे विभेद किया जा सकता है। सम्मत की अगर बात की जाए तो वो भगवान बुद्ध से पूर्व भी लोगों को इसके बारे में जानकारी थी। भगवान बुद्ध ने जब बुद्धत्व को प्राप्त किया तो उन्होंने सबसे पहले कहा कि दुख सत्य है
ཉོན མོངས པ ཉོན མོངས པའི ཕྱི།
और दुख आर्य सत्य, और जो
བརྒྱ ཐམ པ ཐག ཆོད ནས ལབ ཐུབ།
चार आर्य सत्य हैं उनका हेतु कारण सब। तो उन्होंने सबसे पहले कहा कि दुख सत्य है और दुख आर्य सत्य, और जो चार आर्य सत्य हैं उसका हेतु कारण मार्ग।
དེ གུང ཐང རིན པོ ཆེ གཅིག གསུངས ཡོད ད།
तो उन्होंने कहा कि जो निरोध मार्ग है, जो निरोध सत्य है, उसको अगर गहराई से सीखा जाए तो ये प्रज्ञा पारमिता जो सूत्र है वो महायान के ही सूत्र कहे जाते हैं।
དེ བརྩོན འགྲུས རྩོམ། ཞག གསུམ ལོན ཚེ རྗེས མེད གཡེང བས ཁྱེར། དེ འདྲ དེ ལ ཅི ཡང མི འོང བས། བརྩོན པ ཆུའི རྒྱུན བཞིན བསྟེན ཅིག ཨང ཞེས གསུངས འདུག བ། ཤེས སོང བ། གཅིག ང ནམ།
तो सम्मत की बात की जाए तो इसमें बौद्ध और अबौद्ध दोनों का ही समान रूप से देखा जा सकता है।
མི ཚེ ཁོ ར དངོས ཡོད གནས ཚུལ མཐུན པ ཅིག རིལ སི སྒང ནས།
अगर हमारे अंदर सम्मत नहीं होगा तो फिर चाहे शून्यता का सिद्धांत हो या बौद्ध चित्त हो, तो इससे संभव नहीं है। इसके लिए ये होना जरूरी है।
ཞི གནས བཅོམ ལྡན འདས ཕེབས པའི ཁ ཐུག ལ ཡང མུ སྟེགས པ ཚོས
अगर आप सम्मत को जानना चाहते हैं तो भावना क्रम या हिंसा इत्यादि ना करते हुए उन्होंने जो पूर्व में ग्रंथों की रचना की है, उसमें सम्मत के बारे में बहुत अच्छे से व्याख्या की गई है। कई जगहों पर इसका वर्णन है। अगर आप इसको पढ़ते हैं तो इसके बारे में जान सकेंगे। शून्यता के सिद्धांत में जो विवेचना है, तो अगर विवेचना की बात की जाए तो ये लौकिक और अलौकिक दोनों प्रकार के होते हैं। इनमें भी विवेचना को देखा जाए तो लंबरी
མི འདུག ལེགས སྦྱར གྱི ཆོས བརྒྱུད བྱས པ ཡིན ན ཤེར ཕྱིན གྱི མདོ སྡེ གསུང གི ཡོད།
तो लंबरी छिनपू ने संक्षेप में ये कहा है तो कुछ ऐसे तीर्थांकित हैं जो अनुभव को प्राप्त किए हुए हैं। कुछ साल पहले जब इलाहाबाद में महाकुंभ लगा था तो उस समय मुझे बुलाया गया।
གཡོ རྫུན བྱེད དགོས རེད། ཡིན དུས ཞི གནས མེད ན ག གེ གོ རྒྱུ རྒྱག
उससे पहले मैं दो बार वहां जा चुका हूं। हम बारह वर्ष में वहां महाकुंभ का आयोजन किया जाता है। तो उस समय भी मैं वहां पर गया तो उस समय मैंने वहां पर कई साधुओं को देखा जो बर्फ में रहते हैं। मैंने वहां नागा साधुओं को भी देखा और उन सभी संतों से मिलने की इच्छा भी जाहिर की। मैंने उनसे जानना चाहा कि आखिर वो इतनी ठंड में खुद का बचाव कैसे करते हैं। मैंने वहां कहा कि मैं सन्यासियों से मिलना चाहता हूं, लेकिन लेकिन मैं उनसे मिल नहीं पाया। मैं धर्मशाला में मौजूद था तो मैं आज भी मजाक के तौर पर कहता हूं कि शायद शंकर जी नहीं चाहते कि मैं उनसे मिलूं। मैं इलाहाबाद दो बार जाने का प्लान कर चुका हूं। एक बार गया तो मौसम खराब हो गया, फिर दूसरी बार किसी कारणवश नहीं जा सका। तो इस प्रकार से देखा जाए तो जो हिंदू लोग हैं, जो तीर्थांकित हैं, उसमें भी काफी अवस्था उसमें भी काफी अवस्था में ध्यान को प्राप्त किया जाता है। बौद्ध धर्म के अनुसार योगा या इत्यादि जो चीजें हैं वो काफी उच्च स्तर के पाए जा सकते हैं। तो केवल अपने आप को अलग ना रखते हुए उन लोगों का भी साथ रहना चाहिए, रखना चाहिए, अनुभव करना चाहिए।
ད ལྷག མཐོང ཡང ཆེན མོའི ནང ལ དེ དུས།
जांच पड़ताल करनी चाहिए। एक दूसरे से सीखने की जरूरत होती है। जैसे बौद्ध मठों में भी एक शैक्षणिक रूप से संवाद करने की आवश्यकता है।
ད་བར་དུ་མུ སྟེགས པ་དེ་འདྲའི་ང་ཁ་ཤས་ཁ་ཤས
अगर इस प्रकार से हम करेंगे तो इससे दोनों को फायदा हो सकता है। ये बहुत महत्वपूर्ण है।
དེའི གོང གི མ ཀུམ བྷ མེ ལ ཚར གཉིས ང སླེབས པ རེད།
यहाँ पर जो शिक्षा विभाग के मंत्री आए हुए हैं और जो लोग यहाँ पर बैठे हैं उन्हें काफी अनुभव है।
གཅིག གཉིས གཅིག གོང ལ མ ཀུམ བྷ མེ ལ སོ དུ ཟ ནས དེ དུས ང ཡོང ད རེས མི གེ ཨེ ནས མ ཀུམ བྷ མེ ལ མི གེ འཛོམས དུས ཟ ནས ད ཧི མ ལ ཡའི རི རྒྱུད ལ
तो
धर्म की बात की जाए तो मुझे अनुभव है, लेकिन शिक्षा के क्षेत्र में बात की जाए तो मुझे ज्यादा अनुभव नहीं है। यहाँ पर सवाल पूछा गया कि धर्म पालक किस प्रकार से होने चाहिए, यह हम कैसे जान सकते हैं। तिब्बत की बात की जाए तो वहां पर बौद्ध धर्म पहुंचने से पहले वहां पर मौन धर्म था। केवल तिब्बत की बात ना करते हुए
ཡ དེའི དུས གཏུམ མོའི ཉམས གཏུམ མོའི ཉམས ལེན མེད ན གངས ཀྱི དཀྱིལ ལ ཡ ལུས པོ མ གྲང བྱས བསྡད ཐུབ མ རེད བ།
तो उनसे मैं पूछ तो मैं उनसे मिलकर के जानना चाहता हूँ कि किस प्रकार से जो अपनी सर्दी से बचने का एहतियात का क्यों
གཏུམ མོའི ཉམས ལེན ཡོད རེད། དེ འདྲའི གི ད། གཏུམ མོའི མེ དམིགས སྐོར རྐྱང ཡག དང དེའི ཏིང ངེ འཛིན གྱི ནུས པ ག ལ གང འཚམ ཡོད བསྡད པ ད གསལ པོ ཆགས།
तो।
उदाहरण के तौर पर अगर आप अफ्रीका की भी बात करें
ཧིན རྡུ གི མི ཆོས ཕྱོགས ཀྱི དབུ ཁྲིད བླ མ ཚོ།
तो वहां पर हमारे लोगों को परेशानी आदि उत्पन्न होती है। तो उस समय हम ये सोचते हैं कि कोई देवता है जो हमारी सहायता कर सकता है, ऐसा हम मानते हैं।
གནམ གྲུ ཐོན མ ཐུབ པ དེ གནམ གཤིས ཡག པོ མེད པ བྱས།
ये मनुष्य समाज में देखने को मिलता है।
ཁ ཤས བཤད བསྡད ཡོད། དབང ཕྱུག གནས བརྩི གི ཡོད རེད།
चाहे अमेरिका की बात करें तो वहां भी कई क्षेत्र ऐसे हैं जो देवता इत्यादि को मानते हैं और अफ्रीका में भी ऐसी व्यवस्थाएं हैं।
ཕལ ཆེར དུ རྒྱབ སྐྱོར རང མེད དུས ཚོད གཅིག བཟོས ཡང གནམ གཤིས ཡག པོ
एशिया में भी इस तरह की व्यवस्था है। ये चीजें भगवान बुद्ध के पूर्व से ही प्रचलित थीं और बौद्ध धर्म के अनुसार
མེད། དེ མུ སྟེགས པའི དངོས གནས ཅིག
अगर हम दे, इन्हें देखते हैं, जैसा कि चंद्रकीर्ति ने भी कहा कि हमारे तीन चरण हैं, उनके अलावा कोई चौथा शरण नहीं है और जो तीन चरण के स्थान हैं उनमें से केवल बुद्ध है जो धर्म को दर्शाते हैं और संघ है।
མ བསྡད པ ཞིག འདི ཚོ མཉམ དུ ཁྱོང ཅིག དུས རྒྱུན ལ ཡ ཅིག
वो उनको बचाने वाले होते हैं। तो बुद्ध जो हैं वो बौद्ध धर्म को दिखाने वाले हैं और जो संघ है वो बौद्ध धर्म की रक्षा करने वाले हैं, शासन की रक्षा करने वाला है। हमारे अंदर जो निरोध है, हमारे चित्त का जो ज्ञान है वो वास्तव में शरण और चित्त का ज्ञान होता है। तिब्बत में अगर देखा जाए तो उसमें जो तंत्र है वो धीरे धीरे वहां फैलते गए। तो मैं शायद थोड़ा कठोर बोलता हूँ तो उस समय जब विकास हुआ तो उस समय उसके जो पालक लोग होते थे तो ऐसा मुझे लगता है कि उस समय जैसा कि उदाहरण के तौर पर देखें तो पाली परंपरा में देव देवता इत्यादि चीज देखने को नहीं मिलती। जो तंत्र की बात है उसमें कहने की यही बात है कि ये सब समाज के लिए नहीं होता, लेकिन तिब्बत में ये सर्व समाज हुआ और सब लोग इसका अभ्यास करते थे। उसके बाद काफी देवता लोग हुए। तो जो लोग शरण के स्थान नहीं होते फिर भी काफी लोग उनकी शरण में जाने की भावना बनाते हैं। काफी वर्ष पुरानी बात है, एक बार एक जापान के व्यक्ति मुझसे मिले तो उन्होंने मुझसे कहा कि मैं तिब्बत में घूमने गया और मैंने स्तूपा झील का वहां दर्शन किया। तो उन्होंने देखा कि कुछ बुद्ध विहार के देवताओं को मैंने देखा जो कि भयंकर आकृति के देखते थे। तो उन्होंने कहा कि मुझे पूरी रात नींद नहीं आई और सपने में वही दिखाई देते रहे। फिर उन्होंने मुझसे पूछा कि भगवान बुद्ध का जो धर्म है वो प्रेरणा, प्रेम, करुणा, मैत्री जैसे प्रमुख अभ्यासों के लिए होता है। उसमें भी काफी अवस्था में ध्यान को प्राप्त किया जाता है। फिर उसमें भयंकर देवी देवता दिखाए जाने का क्या मतलब है? जैसे कि तंत्र के अनुसार कहा गया कि हमारे इष्ट देव जो आदि होते हैं
अमेरिका।
तो वो विशेष प्रकार के होते हैं। लेकिन तंत्र की जो व्यवस्था है उसकी जरूरत यही होती है कि जो हमारा क्लेश है उसको मार्ग पर लाना।
དངོས གནས བྱས ན། སངས རྒྱས ཆོས དང དགེ འདུན ནི ཐར པ འདོད པ རྣམས ཀྱི སྐྱབས།
घृणा, आसक्ति को मार्ग पर लाना, इसके लिए इनका उपयोग किया जाता है। दुख क्लेश को नष्ट करने के लिए मार्ग की आवश्यकता होती है। और इसके बाद तीन प्रकार के यान, श्रवक, माया और उसके बाद अगर तंत्र की बात की जाए तो ये तीन या चार प्रकार के उसमें तंत्र होते हैं, जैसे क्रिया तंत्र, प्रयोग तंत्र इत्यादि। इसी प्रकार के तीन प्रकार के योग भी होते हैं, तीन प्रकार के उसमें विभेद किए जाते हैं। तो प्रयास या ध्यान की बात की जाए तो इसमें खासकर जो हमारे क्लेश हैं उसे किस प्रकार से मार्ग पर लाया जा सकता है, तो इसको लगाने के लिए जो बहुत सारी वजह होती हैं, अगर उसे पढ़कर सोच कर जानेंगे तो हम उसकी वजह, कारण, हेतुओं के बारे में पता कर सकते हैं। तो अगर इन चीजों को आप इस प्रकार से देखेंगे तो ज्यादा लाभ हो सकता है। जैसे कि पंद्रह प्रकार के धर्म पालक होते हैं, तो उन पंद्रह प्रकार के धर्म पालकों में इस लोक से परे हैं।
तो एक
तो
जो और जो
गुरु
ऐसी संभावना बनाते हैं।
མཚོན དོན ཁྱད པར ཅན ཞིག ཡོད དམ གཞུང གི ཁ ཐུག ལ བོད སྐད དང མཉམ པོ བསྟན ནས སྤོང ཡག ཅིག ཡག ཅིག གི དཀའ སྡུག རིགས གཅིག གི ཐེག པ གསུམ བྱས ཀུན འབྱུང འབྲས བུའི ཐེག པ ཉན ཐོས རང རྒྱལ ཐེག ཆེན བྱང སེམས དབང སྒྱུར ཐབས ཀྱི ཐེག པ ཟེར ཡག དེ གི།
तो प्रकार के
उसमें पुण्य के रूप में और पाप के रूप में पंद्रह देव पालक हैं, उनकी अलग अलग व्याख्या की जाती है। इसलिए जो हमारे तंत्र हैं वो उसको बनाना या नाग आदि को दर्शाना, फिर ऐसा करते रहते हैं।